नमस्कार दोस्तों स्वाब आते आपका इस वीडियो में जैसे कि आप सब जानते हैं कि विराट कोली का फार्म वापिस आ गया है और अभी जो स्रिलंका के खिलाप मैज चल रहे हैं उन्होंने अपना क्लास फिर से पा लिया है तो इसे के उपर हम आज का वीडियो बनाएंगे हमने अब तक विराट कोली को काफी सारे अच्छी पारिया खिलते हुए देखा है विराट अपने बैटिंग से हमेशा हमें चौकाते हुए आये है लेकिन आज भी उन्होंने जो पारिय के लिए उन्होंने कई सारी रेकॉर्ड तोड़ दिये है तो जानते हैं ऐसे कौन से रेकॉर्ड है जो उन्होंने इस पारिय के दौरान तोड़ दिये विराट कोली अब जो शतक बनाए वो उनका 46 हुआ शतक था याने Master Blaster शतिन तेंडल करके अब वो सिर्फ 3 स्थक पीछे है Master Blaster शतिन ने One Day में सबसे ज़्यादा स्थक बनाये हुए याने विराट कोली अब One Day में सबसे ज़्यादा स्थक बनाने की लिस्ट में दूसरे स्थान पर है विराट कोली वंडे इंटरनेशनल में सबसे ज़्यादा रग बनाना की सुचि में पाचवे नमर पर आएगे उन्होंने स्रिलंका के ग्रेट बैट्समन महेला जेवरदने को पीछे छोड़ दिया है और यह स्थान हासिल किया है विराट ने मास्टर ब्लास्टर का और एक रेकॉर्ड तोड़ दिया है वंडे इंटरनेशनल में किसी भी टीम के खिलाब सबसे ज़्यादा शतक लगाने का रेकॉर्ड सचिन के नाम पर दर्ज था सचिन ने आस्टरलिया के खिलाब 9 शतक लगाए हुए थे लेकिन विराट कोली ने स्रिलंका के खिलाब अपना दश्वाशतक दर्ज किया और उनके नाम पर जो यह रेकॉर्ड दर्ज था उसे तोड़ दिया विराट कोली ने खुद कभी एक रेकॉर्ड तोड़ा है अभी तक की पारियों में विराड कोली ने जितने भी चक्के लगाया थे उन में से सबसे ज़्यादा चक्के इस पारी में लगाया है तो उनके नाम पर इसे पहले जो भी रेकॉर्ड था उसे उनने तोड़ दिया और एक नया रेकॉर्ड दरज किया इस पारी में उन्होंने 13 चोके और 8 चके लगाए है विराट कुली ने अभी जो पारी खिली है उनकी सर्वसेश्ट पारियों की सुची में यह दूसरे स्थान पर आती है इससे पहले नमबर वन स्थान पर जो पारी आती है वो उन्होंने पाकिसान की किलाब खिली हुई थी जिसमें उन्होंने 183 रन बनाए हुए थे विराट ने इस पारे में और एक रेकर्ड तोड़ा है लेकिन उस रेकर्ड को जानने से पहले चैनल को सब्स्राइब कीजिए और बेल आइकोन को जरूर दबाए चटा और आखरी रेकर्ड जो विराट ने तोड़ा है वो है अपने ही देश में सबसे ज़्यादा शतक बनाने का रेकर्ड सचिन्दें डूलकर ने अपने देश में सबसे ज़्यादा याने 20 शतक बनाए हुए थे और उसी record को विराटकोली ने तोड़ दिया और बहरत में ही 21 शतक लगाए हुए है यह और एक record है जिसे विराटकोली ने अभी तोड़ दिया है विराटकोली का यही form इंडिया के लिए होना बहुत जरूरी है पिछले साल तक विराटकोली कुछ खास form में नहीं चल रहे थे और पिछले तीन साल में उन्होंने एक भी शतक नहीं लगाया था तो बहुत से लोग उन पर सवाल उठाने लगे थे लेकिन उन सवालों को विराट कोली ने अभी जवाब देना चालू कर दिया है पहले की रन मेशिन वापस आ गई है ऐसे लगता है आने वाले वल्लकप में उनका यह फॉर्म भारत के लिए बहुत ज़्यादा वरदान सावित होगा तो हम यह आशा करते हैं कि विराट कोली इसी फॉर्म में खेलते रहे और भारत को जिद दिलाते रहे क्रिकेट से जूड़ी बाती जनने के लिए और क्रिकेट के साथ अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन को जुरूर दबाएं धन्यवाद